अगर परीक्षा ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइज नहीं हो पा रहा है तो 24 घंटा का वक्त हमें दिया जाए। 24 घंटा में हम एकदम दूध का दूध और पानी का पानी जैसा। अगर अनशन की बात होती है, आमरण अनशन की बात होती है, तो guru rahman मरते दम तक उनके साथ रहेगा। कोई ना कोई दलाल है, कोई ना कोई चोर है, यह अधिकारी भी हो सकता है, नेता भी हो सकता है, आयोग के अंदर भी हो सकते हैं, कोचिंग माफिया वाले भी हो सकते हैं, लेकिन कोई ना कोई है जो हमारी शिक्षा व्यवस्था को बर्बाद कर रहा है।
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अंकित भारद्वाज और आप देख रहे हैं Public Prole Points। इस वक्त हम फिलहाल guru rahman sir के पास आए हैं और आपको बता दूं, अभी हमारे बिहार की जो स्थिति है, बिहार एसएससी को लेकर के लगातार आए दिनों सड़क पर आपको स्टूडेंट देखने को मिलेंगे, लेकिन अब तक उनको संज्ञान में लेने वाली कोई सरकार के कोई बड़े अधिकारी या कोई नेता नहीं आ रहे हैं। और जहां तक हो रहा है, स्टूडेंट अपनी हक की मांग कर रहे हैं, उनको लाठी डंडा से मार करके खदेड़ करके भगा दिया जा रहा है। सबसे पहले स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
अच्छा सर, हमारे बिहार की जो व्यवस्था इस, इस पे कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा सवाल उठता जा रहा है कि जहां पर, अ, कहा जाता था कि, अ, छात्रों को, नौजवानों को रोजगार दिया जाएगा और रोजगार के नाम पर लाठियां दिया जा रहा है, इस पर क्या कहते हैं?
देखिए, लाठी से तो ये लोग मारा है, बहुत गलत किया है बेचारे मासूम निरीह बच्चों को साथ जो, जो काम किया है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि 3 सीटिंग की परीक्षा है, 3 सीटिंग में एक सीटिंग में धांधली हुई, आप इसको स्वीकार कर रहे हैं और उस, उस आधार पर उसने उसको कैंसिल कर दिया। तो वैसी परिस्थिति में आपका ये नैतिक कर्तव्य बनता है, किसी राज्य के मुखिया का यह नैतिक कर्तव्य बनता है वो तीनों सीटिंग का परीक्षा कैंसिल करे। तो तीनों सीटिंग का परीक्षा कैंसिल नहीं कर रहे हैं, तो उस परिस्थिति में सबसे बड़ी समस्या यह है कि इक्कीस सौ सतासी सीट है और 9 लाख अभ्यर्थी हैं, तो पास करेंगे इक्कीस सौ सतासी, तो एक जो लड़के फेल करेंगे उनको किसी ना किसी रूप में उनके मन में ये संशय बना रहेगा कि हमारे फेल करने का एकमात्र कारण क्वेश्चन लीक का है। मैं कहता हूं कि क्वेश्चन अगर लीक नहीं हुआ है, एक मिनट पहले ही हुआ है, तो क्यों हुआ? मोबाइल क्यों गया? आप जूता उतरवा दिए, मोजा उतरवा दिए, टोपी उतरवा दिए, आप कहते हैं कि परिंदा पर नहीं मारेगा, उसके बाद भी क्वेश्चन गया है। इसके लिए हंड्रेड टेन परसेंट मैं कहूं कि बिहार के जितने भी आयोग हैं जो परीक्षा संचालित करते हैं वे पूरी तरह से भ्रष्ट हो चुके हैं, तो इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। ये इसके लिए पूरी तरह से आयोग उत्तरदायी है और आयोग अपना पल्ला झाड़े चाहे कुछ करे, लेकिन मेरी स्पष्ट मांग है कि तीनों सीटिंग की परीक्षा नैतिकता के आधार पर, अपने कर्तव्य के आधार पर इसको कैंसिल करना चाहिए, तभी छात्रों का कल्याण होगा।
और, और उससे भी बड़ी बात, जहां पर बिहार में, मतलब हमारे इधर बहुत ठंड पड़ रही है, मैं पूरा लाइव रिपोर्ट, लाइव रिपोर्टिंग किया था, लगातार लाइव डेढ़ घंटे लाइव रहा था अपने चैनल पर, और पूरे शुरुआत से लेकर के अंत तक जब ल-, छात्रों को खदेड़ खदेड़ करके मारा जा रहा था, उनका जूता चप्पल जैकेट तक सड़क पर गिरा हुआ था, उसके बावजूद सब पुलिस प्रशासन खदेड़ खदेड़ के मार रही थी। तो क्या लगता है सर, इस मारपीट के बाद सरकार क्या एक्शन लेगी? नीतीश कुमार तो सीधे कहते हैं कि कहाँ लाठीचार्ज है, उनको कुछ पता ही नहीं है।
देखिए, नीतीश कुमार यात्रा पर हैं, उनको पता नहीं है, दुर्भाग्य की बात है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि माननीय तेजस्वी जी तो यहाँ हैं। तेजस्वी जी ने 10 लाख रोजगार की बात की थी, एक शब्द उनको बोलने में क्या जाता है भाई? तेज प्रताप ने बोला, आप क्यों नहीं बोल रहे हैं? और सबसे बड़ी बात है, माननीय मुख्यमंत्री जी हो या तेजस्वी जी हो, अब कोई बोलने या बालने की बात नहीं है, या किसी भी तरह की संज्ञान की बात नहीं है। पूरे हिंदुस्तान के लोगों के संज्ञान में चला गया है कि बिहार में इस तरह का धंधा चल रहा है। तो अब तीनों सीटिंग का परीक्षा कैंसिल करना ही एकमात्र उपाय है। बच्चों से मैं कहूंगा कि रोड पर मत जाइए, हिंसात्मक गतिविधि में भाग भाग मत लीजिए, लेकिन अपने आंदोलन को, जो अहिंसात्मक आंदोलन को, उसको जारी रखिएगा उस समय तक जब तक आपकी डिमांड पूरी नहीं हो जाती है। निश्चित निश्चित रूप से इसके लिए आयोग के अध्यक्ष और सचिव, मैं कहता हूं ना कि वे अपने आप को लुई फोर्टीन समझ रहे हैं, मैं ही राज्य हूं, इस परिपाटी पर चल रहे हैं, ये बहुत दिनों तक नहीं चलने वाला है।
अच्छा सर, अभी पूरे बिहार का नाम कहीं ना कहीं बहुत ही गलत तरीके से देखा जा रहा है पूरे भारत में। तो सर जब कोई पत्रकार सवाल खड़ा करता है और उसको मजबूरन बोलना पड़ता है कि हमारे बिहार में ये है, हमारे बिहार की व्यवस्था ये है, तो कहीं ना कहीं बिहार का नाम को नीचा नीचा मतलब हम लोग खुद फील करते हैं कि हम लोग खुद बिहार को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब इस टाइप का सिस्टम होता है, जब इसको हम लोग को दिखाने को मजबूर होते हैं, तो क्या जो यहाँ के राजनेता हैं, जो बिहार के राजा कहलाने वाले कहलाते हैं, जो बिहार के प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री हुए ना एक तरह से, जो उप उप मुख्यमंत्री हो गए वो प्रधानमंत्री एक तरह से हो गए, और जो मुख्यमंत्री हो गए वो यहाँ बिहार के राजा एक तरह से हो गए, तो उन लोगों को नहीं थोड़ा सा भी लगता है कि हमारे बिहार की छवि गिर रही है?
देख देखिए, बिहार की छवि गिर रही है नहीं, बिहार की छवि गिर गई है। शिक्षा व्यवस्था में तो निश्चित रूप से गिर गई है। मैं बार बार कहता हूं कि शराबबंदी बहुत अच्छा कदम है, उसको सैल्यूट कर रहा है पूरा बिहारवासी, पूरा दुनिया में सैल्यूट हो रहा है। आपको स्त्रियों को पैंतीस परसेंट आरक्षण देना, ये भी सैल्यूट योग है। लेकिन शिक्षा की ओर पता नहीं, चाहे पक्ष हो या विपक्ष, किसी का ध्यान नहीं जा रहा है। इसका मतलब कि वह फिरौन की कहानी को दोहराना चाह रहे हैं कि यहाँ पर जितने भी शिक्षाविद हैं, जितने भी पढ़ने वाले हैं, जितने भी स्कूल कॉलेज पाठशाला मदरसा सब है, रोलर चलवा दीजिए ताकि जाहिलों की कौम पैदा किया जा सके। और यही सोच कर लोग चल रहा है। बहुत हो गया माननीय मुख्यमंत्री जी, बहुत हो गया माननीय उप मुख्यमंत्री जी, तीनों सीटिंग का परीक्षा कैंसिल कीजिए। अगर परीक्षा ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइज नहीं हो पा रहा है तो 24 घंटा का वक्त हमें दिया जाए। 24 घंटा में हम एकदम दूध का दूध और पानी का पानी जैसा परीक्षा संचालित करवा देंगे। माननीय मुख्यमंत्री हमको दे अधिकार। सेना का लाखों लाख वैकेंसी निकलता है, फील्ड में बैठा के सेम डे रिजल्ट हो जाता है, कोई घपला नहीं होती है। और इसमें घपला हो रही है, कोई ना कोई दलाल है, कोई ना कोई चोर है। यह अधिकारी भी हो सकता है, नेता भी हो सकता है, आयोग के अंदर भी हो सकते हैं, कोचिंग माफिया वाले भी हो सकते हैं, लेकिन कोई ना कोई है जो हमारी शिक्षा व्यवस्था को बर्बाद कर रहा है।
अच्छा सर, आखिर में एक और सवाल होगा, आ, जो आपके स्टूडेंट, जो आ, बहुत सारे BSSC के जो भी स्टूडेंट थे, कुछ स्टूडेंट पर नामजद एफआईआर कर दिया गया ताकि यूनिटी यूनिटी को तोड़ दिया जाए और कहीं ना कहीं छात्र जो हैं डर के मारे अपनी आवाज़ को भी नहीं उठा पाए, इस पर क्या कहना चाहेंगे?
क्या बेचारा छात्र डरेगा क्या? छात्र तो खुद ऐसे डरा हुआ है। मैं माननीय मुख्यमंत्री से और माननीय उप मुख्यमंत्री से रिक्वेस्ट करूंगा कि जिन छात्रों पर एफआईआर हुआ है उस एफआईआर को वापस करवाइए, क्योंकि ये आतंकवादी नहीं है, नक्सलाइट नहीं है, गुंडा नहीं है। अरे एफआईआर कराना है तो उन दलालों पर कीजिए जो बच्चों के भविष्य के साथ खेल रहे हैं। इन बच्चों के साथ क्यों, जो कि मासूम है बेचारे, अपने हक के भूख लगी, लोकतंत्र है, हम आवाज उठाएंगे ही, उस पर आप एफआईआर कर दीजिए। निश्चित रूप से गलत है, वो एफआईआर को उठाना ही पड़ेगा, उठाना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर बच्चों पर से एफआईआर नहीं उठता है तो यही बच्चा को अगर नौकरी नहीं मिलेगी तो क्या करेगा, निश्चित रूप से गलत करेगा। इसलिए माननीय मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, मुझे पूरा विश्वास है कि तीनों सीटिंग का परीक्षा कैंसिल होगा, होगा, होगा और होना चाहिए भी।
और जहां पर कहा जाता है कि जब बिहार में किसी कोई प्रोटेस्ट करे ना तो उसको इस तरह से कॉलर पकड़ करके, हम लोग ने पूरा लाइव रिपोर्टिंग किया था, पूरा हमारे वीडियो हमारे चैनल पे आपको देखने को मिल जाएगा। स्टूडेंट को कॉलर पकड़ के घसीट करके ले जा रहे थे जैसे को बहुत बड़ा गुनाह करके आए हो, अपराधी हो। और हम लोगों ने जब सवाल किया तो तुरंत कॉलर छोड़ कर कहते कॉलर कहाँ पकड़े हुए हैं, सारा वीडियो में आपने देखा होगा। लेकिन क्या इस तरह की जो कानूनी व्यवस्था है, प्रशासन भी अब ऐसे ट्रीट कर रहे थे जैसे लाठी खदेड़ खदेड़ करके मार रहे थे ठंड के मौसम में। स्टूडेंट लोग जूता चप्पल जैकेट तक ठंड के मौसम में उनका टोपी तक गिरा हुआ था और वो लोग जान बचा करके किसी तरह भाग रहे थे और उनको जबरन पकड़ पकड़ के घसीट करके गाड़ी में ले करके जाया जाता। अच्छा सर, आखिर में उन स्टूडेंट से आप क्या कहना चाहेंगे जो उम्मीद खो चुके हैं कहीं ना कहीं?
देखिए, मैं स्टूडेंट से कहूँगा, बेटी रे बेटा रे, किसी भी परिस्थिति में हिंसा का रास्ता मत अपनाना, क्योंकि सर पुलिस वाले चाह रहे हैं कि आप लोग को मार पीट के डरा दिया जाए। हिंसा का मत अपनाना, अहिंसा में बड़ी ताकत है और अहिंसा के बल पर झुकना पड़ेगा आयोग को और तीनों सीटिंग का परीक्षा कैंसिल करना पड़ेगा। मैं उनके साथ था, हूं और रहूंगा। रोड पर मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि मैं अहिंसा पर विश्वास करता हूं। लेकिन अगर अनशन की बात होती है, आमरण अनशन की बात होती है, तो guru rahman मरते दम तक उनके साथ रहेगा। अभी बच्चे शांत रहें और धीरज रखें, क्योंकि निश्चित रूप से कुछ ना कुछ हो रहा है और, और ये आपकी मांग को मानी जाएगी, ये हमको पूरा विश्वास है।
बहुत बहुत धन्यवाद। और जिस तरह से आपको बता रहे हैं, लगातार हम guru rahman sir के भी पास बहुत बार आए थे और लगातार ये छात्रों के साथ खड़े रहने की बात करते हैं और हमेशा साथ साथ खड़े भी रहे हैं। फिलहाल आप देख रहे हैं Public Prole Points, इस तरह की अपडेट्स हम आपको और आगे नई जो आएगी आपको देते रहेंगे। अभी चाहूंगा इजाजत, जय हिंद।